प्यारे दोस्तों नमस्कार। आज मैं अपने टेस्ट सीरीज का ये दसवां क्वेश्चन है, जिसके माध्यम से आज सौ क्वेश्चन पूरे हो गए हैं। टोटल इसमें 500 क्वेश्चन टेस्ट सीरीज के रूप में आपको कराए जाएंगे। तो आप लोग इस टेस्ट सीरीज को ध्यानपूर्वक देखें और मैं प्रयास करता हूं कि डेली का डेली इसमें वीडियो अपलोड की जाए। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लग रही है ज़रूर मुझे कमेंट करके बताया करो, जिससे मेरा खुद का भी मोटिवेशन बढ़ता है और मैं आगे वीडियो में क्या सुधार कर सकता हूँ उसके लिए ज़रूर प्रयास करूँगा, जो आप लोग मुझे बताएंगे। चलिए अब हम चर्चा करते हैं अपनी क्वेश्चन नंबर 91 के बारे में। 19वीं सदी में बात कर रहा है कि 19वीं सदी में भारत में विद्यालय की स्थापना, जो मतलब भारत में जो है कला विद्यालय की स्थापना की किसने की थी? मुगल शासक ने, ब्रिटिश शासक ने, या पांड्य शासक ने, या जैन शासक ने? तो प्यारे दोस्तों, आप सभी को मालूम भी होगा कि ब्रिटिश ब्रिटिश शासक के द्वारा जो है भारत में 19वीं शताब्दी में कला विद्यालयों की स्थापना की गई थी। भारत का प्रथम कला विद्यालय 1850 ईस्वी में खोला गया था। जो कौन सा कला विद्यालय है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताना। क्वेश्चन नंबर 92, रूपम नामक पत्रिका की बात हो रही है यहाँ पर। जो रूपम नामक पत्रिका का प्रकाशन कब किया गया था? तो 1921 या 1925 या 1919 या 1922। तो प्यारे दोस्तों, यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन सही होता है वो 1919 होता है। 1919 में रूपम नामक कला पत्रिका का प्रकाशन किया गया था। ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। आगे की तरफ क्वेश्चन नंबर 93, जो 93 है कला एवं स्वदेशी, जो कला एवं स्वदेशी नामक पुस्तक है वो कब लिखी गई थी? 1916 या 1915 या 1925 या 1922। कला एवं स्वदेशी की बात किया जा रहा है। ये पुस्तक आपकी 1916 ईस्वी में लिखी गई थी। ये चीज़ आप लोग बिल्कुल ध्यानपूर्वक याद रखना। अगला क्वेश्चन है 94, कलकत्ता art कॉलेज की बात हो रही है यहाँ पर, जो भारत का दूसरे नंबर का कला विद्यालय था और इसकी स्थापना अठारह सौ चौवन में की गई थी और इसी कला विद्यालय के आपके अवनींद्रनाथ टैगोर को प्रिंसिपल के रूप में नियुक्त किया गया था। तो कलकत्ता art कॉलेज के अवनी बाबू को प्रधानाचार्य कब बनाया गया था? मतलब कलकत्ता art कॉलेज में अवनी बाबू को प्रधानाचार्य के रूप में कब नियुक्त किया गया था? 1908, 1905, 1910 या 1915। तो प्यारे दोस्तों यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही होता है, मतलब 1905 में अवनी बाबू मतलब अवनींद्रनाथ टैगोर को कलकत्ता कला विद्यालय का प्रधानाचार्य नियुक्त किया गया था। 1905 से आपको एक क्वेश्चन और भी याद आना चाहिए कि 1905 में अवनींद्रनाथ टैगोर के द्वारा आपकी उनकी एक पेंटिंग बनाई गई थी जिसका नाम था भारत माता। भारत माता नामक पेंटिंग का निर्माण भी मतलब जो बनाया था 1905 में ही बनाया था और 1905 में ही कलकत्ता कला विद्यालय की कलकत्ता कला विद्यालय में में इन्हें प्रधानाचार्य के रूप में भी नियुक्त किया गया था। आगे की तरफ मैं बात करते हुए फिर बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर 95। रविन्द्रनाथ टैगोर की पुस्तक है जिसका नाम है चित्रांगदा। चित्रांगदा के लिए अवनी बाबू के द्वारा कितने रेखा चित्रों को तैयार किया गया था? तो इसमें 28, 40, 32 या 48। तो प्यारे दोस्तों अवनींद्रनाथ टैगोर के द्वारा रविन्द्रनाथ टैगोर की जो बुक है, पुस्तक है, उसका नाम है चित्रांगदा के लिए टोटल 32 क्वेश्चन मतलब 32 रेखा चित्रों का चित्रण किया गया था। यहाँ पर रेखा चित्र की बात है, रेखा की बात आपको तुरंत याद आनी चाहिए कि अजंता में कितने प्रकार की रेखाओं का प्रयोग किया गया है। तो प्यारे दोस्तों अजंता में टोटल 20 प्रकार की रेखाओं का प्रयोग किया गया है। ये भी क्वेश्चन आपको यहाँ से मालूम होना चाहिए। आपका अगला क्वेश्चन है 96। 96 को आप लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे। असित कुमार हलदार का जन्म कब हुआ था? 1990, 1920 या उन्नीस अठारह सौ नब्बे या 1921। जो असित कुमार हलदार जी थे इनका जन्म 1890 में हुआ था और असित कुमार हलदार भारत के प्रथम एक ऐसे महान हैं जो प्रथम के रूप में भी नियुक्त हुए थे। कहाँ पर? लखनऊ कला विद्यालय में प्रधानाचार्य के रूप में। और कब नियुक्त किए गए थे? 1925 ईस्वी में, 1925 में फर्स्ट इंडियन, फर्स्ट इंडियन प्रधानाचार्य के रूप में लखनऊ art कॉलेज में इन्हें नियुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है 97। यह है वीणावादिनी प्रसिद्ध चित्र के चित्रकार कौन है? गगनेंद्रनाथ, यामिनी राय, नंदलाल बोस या आपकी अमृता शेरगिल। तो 97 का प्यारे दोस्तों आपका जो सही होता है वो ऑप्शन नंबर सी सही होता है। नंदलाल बोस के द्वारा वीणा वादिनी नामक चित्र का चित्रण किया गया था, ये भी आपको मालूम होना चाहिए।
अगला है क्वेश्चन नंबर 98, बाघ, अजंता और जोगीमारा, यहाँ पर तीन गुफाओं की बात की जा रही है, ध्यान देना। का चित्रण किसके द्वारा किया गया? इन तीनों गुफाओं में चित्रण नहीं कह सकते हैं, यहाँ पर ये चीज़ गलत लिखा हुआ है। भित्ति चित्रों की प्रतिलिपियाँ किसके द्वारा तैयार की गई है? राजा रवि वर्मा, यामिनी राय, अमृता शेरगिल या असित कुमार हलदार। तो प्यारे दोस्तों, यहाँ पर जो आपका सही उत्तर है वो है असित कुमार हलदार। असित कुमार हलदार का कहाँ से स्थानांतरण हुआ था और ये लखनऊ art कॉलेज के तब प्रधानाचार्य बनाए गए थे, तो किस जगह से स्थानांतरण करके लखनऊ art कॉलेज लाया गया था, ये चीज़ आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। अगला है क्वेश्चन नंबर 99। 99 की बात हो रही है यहाँ पर। राज कहानी, जो राज कहानी नामक बांग्ला साहित्य है, ये किसकी द्वारा लिखी गई थी? राज कहानी जो बांग्ला साहित्य है किसकी द्वारा लिखी गई? अवनी बाबू, नंदलाल बोस या असित कुमार या रामचंद्र शुक्ल। तो प्यारे दोस्तों, ये राज कहानी का संबंध अवनींद्र नाथ टैगोर जी से है, जिनका नाम अवनी बाबू के नाम से भी जिनको पुकारा जाता है। तो इन्होंने राज कहानी जो बंगला साहित्य के रूप में भी जानी जाती है का जो पुस्तक लिखी गई थी अवनी बाबू के द्वारा लिखी गई थी, ये भी आप लोग बिल्कुल क्लियर याद रखना। क्वेश्चन नंबर 100 मतलब 100, द फ्लेम ऑफ म्यूजिक, जिसको हिंदी में संगीत की लौ के नाम से भी जाना जाता है, नामक चित्र के चित्रकार कौन है? नंदलाल बोस, यामिनी राय, असित कुमार हलदार या राजा रवि वर्मा। तो प्यारे दोस्तों, आपको मालूम होना चाहिए जो आपके असित कुमार हलदार जी हैं, इन्हीं के द्वारा द फ्लेम ऑफ म्यूजिक, जिसको हिंदी में संगीत की लौ के नाम से जाना जाता है, इस चित्र के चित्रकार आपके हैं। आप लोग बिल्कुल टिक कर लेना। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर किया करिए। धन्यवाद। अब हम आगे मिलते हैं अपनी अगली।